हेलो फ्रेंड, Sanju Ki Healthy Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं Muesli Ki Naan Khatai की रेसिपी शेयर करने आई हूँ। ये बहुत हेल्दी है। ऐसे मैं माइक्रोवेव में बनाना बताऊंगी। मैं शीशे का बड़ा सा बॉल ली हूँ और एक कटोरी गेहूं का आटा ली हूँ, आधी कटोरी आइसिंग शुगर ली हूँ और आधी कटोरी घी ली हूँ और मूसली मैं ली हूँ एक कटोरी। और ये क्या मार्केट में आपको इजली मिल जाएगी। और इसमें सभी तरह के ड्राई फ्रूट्स होते हैं और खाने वाला जो सोडा होता है वो आधा चम्मच और दो बूंद मैं एसेंस ले रही हूँ। अगर एसेंस नहीं है तो हरी वाली इलायची को तीन चार को कूट के आप डाल दीजिए, फ्लेवर बहुत अच्छी लगेगी। अब बेकिंग ट्रे को मैं पहले से देखिए इस तरह से ग्रीस कर दी हूँ पहले ही से। अब शीशे के बड़े से बाउल में मैं आधी कटोरी घी डाल दूंगी। ये देखिए डल गई मेरी। और आधी कटोरी आइसिंग शुगर डाल रही हूँ। और इन दोनों को पहले बहुत अच्छे से हाथ से ही मैं मिला लूँगी। आप इसको जैसे भी इलेक्ट्रिक बीटर से मिलाना चाहें, आपका मन है, हाथ से भी तुरंत हो जाती है काम। और आधा चम्मच मैं खाने वाला सोडा इसमें डाल दूँगी और इसको पहले एक मिनट मस्त से इसको इस तरह से फेंट दीजिए, जैसे पकोड़े को हम फेंटते हैं उसका लिक्विड को, उसी तरह से इसको कर दीजिए। हल्की हो जाएगी बहुत अच्छा से, बहुत जल्दी हो जाती है, ज़्यादा देर इसमें नहीं लगता है। और ये जो गेहूं का आटा है एक कटोरी, इसको मैं डाल दी इसके ऊपर। अब इसमें मूसली जो है ना हमारी एक कटोरी, इसको भी डाल दूंगी, बहुत हेल्दी है। इसमें सभी तरह के ड्राई फ्रूट्स डले होते हैं। अब इसमें दो बूंद मैं एसेंस डाल दूंगी, आपको जो एसेंस पसंद है वो डाल दीजिए। और एसेंस नहीं है तो हरी वाली इलायची को कूट के तीन चार डाल दीजिए, फ्लेवर बहुत अच्छी लगेगी। और इसको अच्छे से आप मिला लीजिए। और देखिए मैं मिला ली हूँ। अब इसको क्या लड्डू का आकार मैं दूंगी। आप क्या है ना लड्डू का आकार दे के हल्के हाथ से इसको दबा दीजिएगा तो पेड़ा टाइप हो जाएगा। जैसे आपको पसंद है उस हिसाब से आप कर लीजिएगा। मैं गोल ही बना रही हूँ इस तरह से। अब बेकिंग ट्रे में मैं रख दी इसको इस तरह से और मैं बना लूँगी। और क्या है सबको थोड़ा दूर दूर रखिएगा ताकि ये थोड़ी सी बड़ी हो तो एक दूसरे में चिपके नहीं। देखिए मैं रख दी। और इसको क्या कन्वेक्शन मोड में मैं अट्ठारह से बीस मिनट के लिए रख दूंगी ए वन एटी डिग्री सेंटीग्रेड पे। बहुत अच्छे से कुक हो जाती है। ऐसे तो अट्ठारह मिनट में कुक हो जाती है, पर बीस मिनट कम से कम रख दीजिएगा। इसको इस तरह से मैं रख दी हूँ। देखिए और इसका पहचान क्या है ना कि इस फटी फटी बनेगी तो परफेक्ट बनी है। देखिए पूरी इसका टाइम पूरा हो गया है। अब मैं इसको उसका स्विच ऑफ करके इसका दिखा रही हूँ।
देखिए स्टॉप कर दी। अब मैं इसको निकाल के आपको दिखाती हूँ कितनी अच्छी बनी है ये। बिल्कुल फटी फटी मैदान की तरह बने तो समझिए ये परफेक्ट आपका तैयार हो गया है। देखिए इसी तरह का फटा फटा बनना चाहिए। और इसको क्या है ना, जब पूरी तरह से ठंडी हो जाए तभी आप प्लेट में निकालिएगा। देखिए बहुत अच्छी बनी है। अगर आपको मेरे Muesli Ki Naan Khatai की रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.